आंदोलन की अपन बात करेंगे। मैंने आपको जब ये किसान आंदोलन शुरू किया था तभी एक चीज़ बताई थी कि अलवर के अंदर क्या है कि यहाँ खालसा भूमि तो ज़्यादा थी और जागीरी भूमि यहाँ पर कम थी। जागीरी भूमि की बात करें तो मात्र कितनी परसेंट थी? थर्टीन परसेंट थी। और यहाँ पर खालसा भूमि की अगर बात करते हैं तो वो जस्ट अपोजिट थी उसके, करीब 87 परसेंट। यही है। और अलवर के अंदर देखो जो किसान आंदोलन हुए, ये भी मुख्य रूप से कौन से भाग पर होते हैं? खालसा भूमि के ऊपर ही होते हैं। या तो आपको मालूम है कि खालसा भूमि किसे कहते हैं? खालसा भूमि का मतलब सीधा सीधा सा अपन कह सकते हैं, सीधा शासक का नियंत्रण, यानी भूमि पर सीधा सीधा नियंत्रण किसका रहता है? यहाँ पर शासक का नियंत्रण रहता है। जबकि यहाँ पर जागीर जागीरी भूमि में क्या रहता है? पहले ये जागीरदार के नियंत्रण में रहती है और जागीरदार के नियंत्रण के बाद में जागीरदार यहाँ से कर वसूल करता है और जागीरदार कर वसूल करके ये किसको देता है? शासक को देता है। ये कहानी होती है। अलवर में मामला उल्टा, अधिकांश भूमि खालसा भूमि और जागीरी भूमि, ये तो था ही था। तो आंदोलन भी देखो, उसमें जो ये किसान आंदोलन हुआ, ये किसान आंदोलन मुख्य रूप से खालसा भूमि के ऊपर ही होता है। अब खालसा भूमि पर जो ये आंदोलन हुए, इस आंदोलन को भी अपन दो पार्ट के अंदर इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक तो देखो इसमें जो आंदोलन है यह है बिस्वेदार राजपूत किसानों का आंदोलन, या सीधा यूं कहें बिस्वेदार किसानों का आंदोलन, बिस्वेदार किसानों का आंदोलन। और दूसरा जो आंदोलन है यहाँ पर यह है मेव किसान आंदोलन। तो अलवर में दो अलग अलग घटनाएं हैं, मेव किसान आंदोलन अलग है और बिस्वेदार राजपूत किसान आंदोलन अलग है। बिस्वेदार राजपूत किसान या बिस्वेदार किसान आंदोलन, इसका मतलब क्या है? तो पहले तो देखो हमें बिस्वेदार का मतलब समझ में आना चाहिए, करीब करीब आप लोग जानते भी हो। अरे भूमि की छोटी इकाई क्या होती है? बिस्वा कहते हैं। और उस बिस्वा का मालिक हम खुद होंगे तो हमें क्या कहलाऊंगा? बिस्वेदार। दुकान है, दुकान का मालिक मैं खुद हूं तो क्या कहलाऊंगा? दुकानदार। कहलाता है नहीं कहलाता हूं? दुकान चलाने वाले क्या कहलाते हैं? दुकानदार, उसका मालिक ये है। तो यही बिस्वेदार का है। विश्वा का बिस्वेदार का मतलब है भूमि का मालिकाना हक, भूमि का मालिकाना हक जिन किसानों को प्राप्त था, ये किसान क्या कहलाते थे? बिस्वेदार किसान कहलाते थे। अब अलवर में मामला ये था कि अलवर में जो ये राजपूत किसान थे, एक तो इनको एक दूसरे जो पंडित जी थे ब्राह्मण महाराज, ब्राह्मण को हर एक को नहीं, जो मंदिरों में रहते थे और मंदिर माफिक जो भूमि थी इनके पास, मंदिर माफिक भूमि थी, ऐसे लोगों को क्या कर रखा था, इनको कर बहुत कम देना पड़ता था और उनके मुकाबले, और उनके मुकाबले नहीं, फिर नहीं रहता था। इसमें ऐसा किया गया था कि 1921 से पहले यहाँ का मालूम ये था कि जो ये राजपूत और ब्राह्मण यहाँ के जो ये लोग हैं, इनको तो अपनी जो उपज होती थी उसका केवल एक बटावा चार भाग राजस्व के रूप में देना पड़ता था, यानी इनको रेवेन्यू देना पड़ता था जो राजस्व, वो तो कितना था, एक बटावा चार भाग। लेकिन जो अन्य खेतीहर थे, अन्य दूसरे जो भी खेतीहर हैं या जो दूसरे किसान हैं, इनके अलावा इन किसानों को बेचारों को देना पड़ता था उपज का एक बटावा दो भाग, पचास परसेंट, और इनको कितना, एक बटावा चार भाग। राजपूतों को, ब्राह्मणों को कितना, एक बटावा चार भाग, और खेतीहर जो अन्य जातियां जो भी हैं सभी जातियों को इनको उपज का देना पड़ता था एक बटावा दो भाग। यही नहीं, इनको और भी विशेषाधिकार प्राप्त थे, इनसे किसी प्रकार की कोई बेगार भी नहीं ली जाती थी। बेगार देते वो भी कौन देते, यही खेतीहर किसान ही देते थे जो अन्य जातियों के हैं, और ये किसी प्रकार की कोई बेगार भी नहीं देते। बेचारों का शोषण तो इनका होता और इनको विशेषाधिकार प्राप्त थे। लेकिन जब 1921 के अंदर अलवर के नए महाराजा बनते हैं जय सिंह जी, नए महाराजा कौन बने, जय सिंह जी अलवर के नए महाराजा बने। जब जय सिंह जी अलवर के नए महाराजा बने तो उन्होंने नया बंदोबस्त लागू करवाया, और ये नया बंदोबस्त लागू होता है 1923-24 में। 1923-24 के अंदर उन्होंने नया बंदोबस्त लागू करवाया, और इस नया बंदोबस्त की सबसे मुख्य विशेषता ये थी कि इसमें जातीय आधार ही समाप्त कर दिया। अभी तक दो जो जातीय आधार था कि ब्राह्मणों को जो मंदिर माफी भूमि उनके पास में है, जो राजपूत हैं इनको एक बटावा चार ही देना पड़ेगा और कोई बेगार वेगार नहीं देनी पड़ेगी, और इनको साफ एक बटावा दो। तो ये आधार समाप्त कर दिया कि अब रेवेन्यू या राजस्व कोई जाति आधार पर नहीं लिया जाएगा, वो सभी से कॉमन लिया जाएगा, और सभी का एक निश्चित तय कर दिया कि वह सभी को इतना टैक्स देना ही पड़ेगा। यानी खेती हर किसानों के समान ही राजपूत और ब्राह्मणों को कर दिया। इनसे जो मंदिर माफिक भूमि थी इनके पास में, इस भूमि को क्या कर दिया गया, खालसा घोषित कर दिया।
क्या कर दिया इसको? खालसा घोषित कर दिया। और खालसा घोषित करके अब इनसे भी कर वसूल करने लग गए। अब सोचो, जो पहले किसी प्रकार का या तो कोई कर देते नहीं थे, नाम मात्र का कर दे रहे थे, कोई किसी प्रकार की बेगार भी नहीं देते थे, और उनको जाति श्रेष्ठता के आधार पर उनको विशेष दर्जा प्राप्त था। अगर उनका वो विशेष दर्जा समाप्त कर दिया जाए तो विरोध होगा या नहीं होगा? निश्चित रूप से विरोध होगा ना। अरे आप ही की क्लास है, इस क्लास में से साहब आदेश दिया कि पांच पर्टिकुलर कोई विशेष जाति के लोग हैं, मैडम की जाति के लोग हैं, उनसे कोई फीस नहीं ली जाएगी और बाकी से पूरी फीस ली जाएगी। लेकिन दस दिन बाद में सद्बुद्धि आती है और सद्बुद्धि में ये कर दिया गया नहीं, सभी को भैया फीस देनी पड़ेगी। तो जो पहले फ्री में पढ़ रहे थे, बताओ सबसे ज्यादा विद्रोह तो वही करेंगे ना। अरे पहले मुफ्त में मिल रहा था, जो बेचारों को पहले को देना पड़ रहा था तो उनको बाद में भी देना पड़ रहा था, उनके तो कोई नुकसान नहीं है। जो पहले तो मुफ्त में खा रहे थे और अब उनको ज्यादा रेवेन्यू देना पड़ रहा है, ज्यादा उनको बेगार, उनको बेगार भी देनी पड़ रही है, बेगार के लिए घास वास काटने के लिए अपने मजदूर भी भेजने पड़ रहे हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर वो लोग क्या हो गए साहब, विद्रोह के लिए तैयार हो गए। और अलवर के अंदर देखो जो नीमूचना घटना की अपन बात करते हैं, ये नीमूचना घटना इसी का एक रूप है, इसी का एक कारण है। बिस्वेदार राज जो किसान थे, इन बिस्वेदार किसानों के ही आंदोलन की एक घटना कौन सी है? नीमूचना घटना, जो किस तिथि को घटित होती है आपको मालूम है? चौदह। आगे क्या लिखूं? मैं ही लिखूं? आप कुछ नहीं लिखोगे? चलो मैं लिख देता हूं। 14 मई 1925, 14 मई 1925 को नीमूचना घटना हुई। अब नीमूचना के आसपास में आपको मालूम है यहाँ पर राजपूत थे पूरे बहरोड के आसपास में इस इलाके के अंदर। तो यहाँ पर दो व्यक्ति, एक व्यक्ति था माधो सिंह जी, ये माधो सिंह जी और एक दामोदर जी, मुख्य रूप से माधो सिंह जी थे। इस माधो सिंह जी के नेतृत्व के अंदर यहाँ के जो राजपूत थे, इन राजपूत किसानों ने साफ विरोध किया कि हमें तो हमारा विशेष दर्जा चाहिए, हम किसी भी प्रकार की कोई बेगार नहीं देंगे, जितना रेवेन्यू पहले दे रहे थे उतना ही रेवेन्यू देंगे, और भी हमारे जो भी अधिकार हैं वो जाति आधार पर हमें हमारे अधिकार मिलने ही चाहिए। अगर नहीं मिलते हैं तो तुम भी बन्ना जी और हम भी बन्ना जी। कहने का मतलब राजा साहब भी तो यही थे और हम भी एक थे, एक ही जाति विशेष के थे। तो इस स्थिति में इन्होंने साहब हथियार उठा लिए।
और बिल्कुल युद्ध करने के लिए तैयार हो गए कि हम सशस्त्र संघर्ष करेंगे, अगर हमें हमारे अधिकारों को से वंचित किया गया, हमारे अधिकार हमें वापस नहीं लौटाए गए। अब मामला जैसे देखो आगे बढ़ा तो जय सिंह जी भी चाहता था, वो भी थोड़ा अलग ही प्रकार का इंसान था, थोड़ा सनकी दिमाग का था, वो भी सबक सिखाना चाहता था कि मेरे लिए तो सब एक जैसे ही है, मेरे लिए तो सब एक जैसे ही है, और अगर कोई ये सशस्त्र विद्रोह करते हैं तो इनका निश्चित रूप से इनका दमन किया जाएगा। तो इसके लिए उसने क्या किया, अपने साथ इंस्पेक्टर छाजूराम, छह से लिखते हैं ना, हाँ छाजूराम, तो जो इंस्पेक्टर छाजूराम थे, इस छाजूराम को उन्होंने नीमूचना भेजा कि साहब नीमूचना जाओ आप सेना लेकर, और अगर ये विद्रोह करते हैं तो इनके विद्रोह को कुचल डालो, उनको दमन कर दो विद्रोह को। ये छाजूराम भी थोड़ा सा किसका हुआ दिमाग का ही था, ये भी कम नहीं था साहब, थोड़ा सा इसके और भी अहम था। तो छाजूराम जी ने क्या किया, जो नीमूचना गांव था पूरा उसको चारों ओर से घेर लिया, जैसे जनरल डायर ने घेरा था किसको, जलियावाला को, ऐसे ही वो तो इसको जलियावाला कांड ही बनाना चाहता था, और साहब जलियावाला कांड ही बना दिया, चारों तरफ से घेर लिया इसको। तेरह मई को ही, ठीक है, किसान यहाँ पर बातचीत कर रहे और ये करे कि साहब हम लगान नहीं देंगे, बढ़ा हुआ हमारे विशेष अधिकार लेकर रहेंगे, हमें एकजुटता दिखानी है, अगर दबाव डाला जाए तो हम विद्रोह करेंगे और हम युद्ध करेंगे, सशस्त्र विद्रोह करेंगे। एक महिला जिसका नाम था सीता देवी, ये महत्वपूर्ण याद रखना, सीता देवी का संबंध किस किसान आंदोलन से था, अलवर किसान आंदोलन से, या विशेष रूप से अपन कहें तो कहां से, नीमूचना घटना से। ये नीमूचना के ठाकुर रघुनाथ की पुत्री थी। नीमूचना के ठाकुर कौन थे, रघुनाथ सिंह की पुत्री थी सीता देवी। ये गांव घर घर में जाकर उनको बोलो कि उनको बोलती थी कि कैसे भी चाहे किसी भी स्थिति में हो, हमें डटकर इनका मुकाबला करना है, हमारे हमें हमें हमारे अधिकारों को वापस प्राप्त करना है, किसी भी स्थिति के अंदर इनके सामने नहीं झुकना है साहब। तो बिल्कुल माहौल ऐसा ही बना रखा पूरे गांव का ही, और जय माता दी के नारे लग रहे। अब छाजू राम जी भी कौन सा कम था, छाजू राम जी ने क्या किया साहब, पूरे गांव को घेरा और चौदह मई को मशीन गनों से गोलियां चलाना शुरू कर दी। सैकड़ों की संख्या में मारे गए और सैकड़ों इसके अंदर क्या हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं। बिल्कुल साहब पूरा गांव एक तरह से जल के राख हो जाता है, हाहाकार मच जाता है सारे गांव के अंदर। जब ये हाहाकार मच गया तो ऐसी स्थिति के अंदर देखो आगे जाकर इसके बारे में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग बात की जाती है। जैसे जो रियासत समाचार पत्र है, ये रियासत समाचार पत्र में जो रियासत समाचार पत्र है, इस समाचार पत्र में राम नारायण चौधरी ने, राम नारायण जो चौधरी थे, इन राम नारायण चौधरी ने एक इसमें कमेंट्स किया। रामनारायण चौधरी ने एक अपनी कह सकते हैं, जो रामनारायण जी चौधरी थे, इन्होंने इसमें इस घटना के बारे में बताया और इसको एक बड़ा ही विभत्स घटना बताया और विभत्स के साथ साथ इसको कहा कि साहब ये तो राजस्थान का दूसरा जलियांवाला कांड है। तो आपको मालूम होना चाहिए राजस्थान का पहला जलियांवाला कांड तो किसको कहते हैं? मानगढ़ घटना को। किसको कहते हैं? मानगढ़ घटना को। और राजस्थान का दूसरा जलियांवाला जो कांड कहा गया, ये किसको कहा गया? नीमूचना घटना। इसी में, इस रियासत समाचार पत्र में ही इसको नीमूचना हत्याकांड की संज्ञा दी गई कि साहब ये तो क्या है कि नीमूचना हत्याकांड। तो ये मालूम होना चाहिए रियासत समाचार पत्र में इसको क्या नाम दिया गया? नीमूचना हत्याकांड। रियासत समाचार पत्र में लेख लिखकर रामनारायण चौधरी ने इसको क्या बताया? विभत्स घटना और राजस्थान का दूसरा जलियांवाला कांड। क्या कहा गया इसको? राजस्थान का दूसरा जलियांवाला कांड। महात्मा गांधी जी कौन सा पीछा रहने वाले थे? तो महात्मा गांधी जी ने भी साहब इसमें अपनी दो बात कह दी और महात्मा गांधी कहता है कि साहब ये तो ट्रिपल डी है। ट्रिपल डी का मतलब double diarism distilled, double diarism distilled, Dyer से भी दोहरा विभत्स कांड। किससे? डायर से भी दोहरा विभत्स कांड जो बताया है ये महात्मा गांधी ने किसको बताया? नीमूचना घटना को, जिसको ट्रिपल डी बोलते हैं, डबल डायरिज्म डिस्टिल्ड। क्या हो गया? डबल डायरिज्म डिस्टिल्ड। सीधा सा क्या बोल देंगे इसको? Three D. और हिंदी में क्या बोलेंगे? डायर से भी दोहरा विभत्स। क्या बोलेंगे उसको? डायर से भी दोहरा विभत्स। ये बात कौन कहता है इसको? महात्मा गांधी कहते हैं साहब। और जो इंस्पेक्टर छाजूराम था, इस इंस्पेक्टर छाजूराम को नीमूचना का डायर की संज्ञा दी गई। क्या बोलेंगे इसको? नीमूचना का डायर। तो इंस्पेक्टर छाजूराम नीमूचना का डायर कहलाता है। अब इतना घटना घटित हो गई, फिर भी देखो सीता देवी भी कौन सी कम थी, उन्होंने फिर भी साहब किसानों को प्रेरित किया कि हमें किसी भी स्थिति के अंदर इनका मुकाबला करना है और इतिहास में अपना नाम दर्ज करा दिया कि सीता देवी का संबंध किस आंदोलन से है, अलवर या नीमूचना किसान आंदोलन से। जब देखो इतना घटना घटित हो गई तो उसके बाद में महाराजा जयसिंह को भी सद्बुद्धि आई और उसने इनके जो विशेष अधिकार थे उनको बहाल कर दिया। उसी के साथ ये आंदोलन भी समाप्त हो गया। बताओ बिस्वेदार किसानों का समझ में आया कि नहीं आया? आ गया। दो मिनट में एक बार वापस से सुन लो।
बिस्वेदार किसानों का आंदोलन। बिस्वेदार किसान कौन से किसान कहलाए? ऐसे किसान जिनका भूमि पर मालिकाना हक था, मालिकाना हक था। और ऐसा मालिकाना हक अलवर के अंदर तो दे रखा था वो राजपूत किसानों को दे रखा था या फिर ब्राह्मणों को दे रखा था, और उनको मालिकाना हक नहीं था। और उनके वो सीधा खालसा उनसे क्या करता था, कर वसूल करता था। फिर कर के अंदर भी दोहरा मापदंड था कि जो खेतीहर अन्य जातियां हैं उनसे तो लगान कितना लिया जा रहा था, एक बटावा दो भाग, और इनसे कितना लिया जाता, एक बटावा चार भाग। लेकिन 1923-24 के अंदर महाराजा जयसिंह ने जब नया बंदोबस्त करवाया तो उन्होंने इसको क्या कर दिया, समाप्त। यानी जातीय जो आधार था उसको समाप्त कर दिया और सबके लिए कर की दर एक जैसी कर दी, सबके लिए बेगार भी निश्चित कर दिया कि सभी को बेगार भी देनी पड़ेगी। तो ऐसी स्थिति के अंदर नीमूचना और आसपास के राजपूतों ने, जिनमें ब्राह्मणों ने भी उनका साथ दिया था, माधो सिंह जी के नेतृत्व में उन्होंने आंदोलन किया। और इस आंदोलन की एक मुख्य घटना होती है, वो घटना कौन सी है? नीमूचना कांड। किस तारीख को हो रहा है? 14 मई 1925 को नीमूचना कांड। नीमूचना का दोषी किसको माना जाता है? इंस्पेक्टर छाजूराम को, जिसको नीमूचना का जनरल डायर भी कहा जाता है। क्या कहेंगे अपन इसको? नीमूचना का जनरल डायर। नीमूचना की जो घटना है इसका उल्लेख रामनारायण चौधरी ने कौन से समाचार पत्र में करवाया था? रियासत समाचार पत्र में। रियासत समाचार पत्र ने इस घटना को किस हेडिंग से डाला था? नीमूचना हत्याकांड। क्या बताया था इसको? नीमूचना हत्याकांड। और रामनारायण चौधरी ने इसे क्या बताया कि विभत्स घटना और राजस्थान का दूसरा जलियांवाला कांड। आपसे क्वेश्चन कर लिया जाए, राजस्थान का दूसरा जलियांवाला कांड किसे कहेंगे? तो नीमूचना कांड को। और राजस्थान का प्रथम जलियांवाला कांड किसे कहते हैं? मानगढ़ घटना बांसवाड़ा, जो 1913 के अंदर होती है, मैंने आपको बताया था। ये चीजें होगी। महात्मा गांधी ने इसे क्या बताया? थ्री डी डबल डायरीज में डिस्टिल्ड। इसका मतलब क्या होता है? डायर से भी दोहरा विभत्स। कौन सी घटना होगी ये? डायर से भी दोहरा विभत्स का। क्लियर चीजें? ये तो देखो my dear, यहाँ का जो नीमूचना किसान आंदोलन या बिस्वेदार किसानों का आंदोलन था। ऐसा ही एक दूसरा आंदोलन मैंने आपको बताया था कि नीमू अपन अलवर के किसान आंदोलन को दो भागों के अंदर बांट सकते हैं। तो ये तो बिस्वेदार राजपूत किसानों का विशेषकर आंदोलन था।